अस्सलाम वालेकुम, welcome to easy cooking. आज हम बनाएंगे आलू हरे प्याज की बहुत ही ज़बरदस्त सी सब्ज़ी, जो बहुत ही ज़बरदस्त बनती है, बहुत ही टेस्टी चटपटी सी बनती है और इसको बनाना बहुत आसान है, कुछ ही मिनटों में बनके तैयार हो जाती है और बहुत ही अच्छी बनती है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, घंटी पे ज़रूर से क्लिक कीजिएगा, उसी से मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको पहुंचेगी। तो इसको बनाने के लिए मैंने क्या क्या लिया है चलिए देखते हैं और बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे फ्राई पैन रखा हुआ है, मैंने इसमें तीन टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डाल दिया है। फ्लेम को मैंने मीडियम रखा हुआ है और हमारा ऑयल गर्म हो गया है तो इसमें डाल देंगे वन टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। इसको मिक्स कर लेंगे, कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। ये थोड़ा भुन चुका है तो अब हम इसमें डाल देंगे पाउडर मसाले। मैंने डाला है वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, क्वार्टर टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून नमक। नमक और मिर्ची अपने टेस्ट के हिसाब से रखें आप। अब हम इन सबको मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के हम मसालों को खूब अच्छे से भून लेंगे। तो मैंने करीबन टू टेबल स्पून पानी डाल दिया है। अब हम इनको खूब अच्छे से भून लेंगे और यहाँ पे मसाले हमारे भुन चुके हैं तो अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा सा टमाटर जिसको मैंने कट कर लिया है और इसको भी मैंने कुछ सेकंड के लिए भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे हरे प्याज। ये मैंने तीन सौ ग्राम हरे प्याज ली है, मैंने इसको कट कर लिया है। इसी के साथ साथ हम यहाँ पे डाल देंगे आलू। मैंने एक बड़ा सा आलू लिया है, इसको भी मैंने कट कर लिया है। ये सब डाल दिए हैं मैंने। अब हम इन सबको मिक्स करेंगे। अगर आपको रेसिपी पसंद आएगी इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। इसी के साथ साथ हम यहाँ पे डाल देंगे हाफ कप पानी का, इसको भी मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। फ्राई पैन को कवर कर देंगे दस पंद्रह मिनट के लिए। और यहाँ पे हमारी सब्जी को पकते हुए दस से पंद्रह मिनट हो गई है मीडियम फ्लेम पर। और ये देखिए ये खूब अच्छे से तैयार हो चुकी है। आलू हमारे खूब अच्छे से गल चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला पाउडर, हाफ टी स्पून लिया है मैंने, इसको भी मिक्स कर देंगे। और बस अब हम फ्लेम को कर देंगे बंद और इसको कवर कर देंगे दो तीन मिनट के लिए, ऐसे ही छोड़ देंगे। दो तीन मिनट के बाद दिखाऊंगी मैं आपको इसका फाइनल लुक। और ये हमारी सब्जी को रखे हुए दो से तीन मिनट हो गई है बंद फ्लेम पर। और ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त सी हमारी सब्जी तैयार हो गई है।
तो ये मैंने सब्ज़ी को डिश आउट कर लिया है। ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त बनी है, बहुत ही टेस्टी बनी है। आई होप आपको रेसिपी पसंद आएगी। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे एक और नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।